इतनी धूप है, इतनी शादियाँ हैं, उसके बाद में भी फिल्म को इतना अच्छा रिस्पांस मिल रहा है आज।
chhattisgarh के लोगों को कि वो पारिवारिक प्रेम, कॉमेडी ये सब देखे, पर अब आजकल एक्सपेरिमेंट करा जा रहा है, उसमें एक्शन डाल दिया जा रहा है, कुछ लोगों को पसंद नहीं आ रहा है वो चीज़।
अभी ऐसा हुआ है पिछले कुछ सालों में कि अब यूथ जुड़ गया है, फिल्में भी एक से एक बनने लगी, टेक्निकली हम लोग बहुत स्ट्रांग हो गए हैं। अब हम किसी भी चीज़ के लिए यहाँ से बाहर नहीं जाते। मुझे कोई सुपरस्टार बोलता है वो अच्छा नहीं लगता, हाँ मुझे को पसंद नहीं वो वर्ड कि हमारे हमारे यहाँ का लड़का या लड़की को छत्तीसगढ़ी बोलना सिखा रहा है या यहाँ का ट्रेडिशन सिखा रहा है।
पसंद सुपरस्टार फेमस ये सब क्यों क्यों क्या रीज़न है?
दुनिया मकाम कोनो नहीं है संगी, छोटे बड़े जी, छोटे बड़े जी, पुरखा सियान मोला देहे ज्ञान, हवो धरे जी, हवो धरे जी।
एक दुनिया है जिसमें हम रहते हैं और हम इस दुनिया के एक किरदार हैं, अपने किरदार का अभिनय अदा कर रहे हैं। इस दुनिया में और भी तमाम दुनिया है, उन दुनियाओं में एक दुनिया ऐसा है जो है फिल्मों की दुनिया। उस फिल्मों की दुनिया में भी किरदार होते हैं, किरदार, अभिनय, और वो अपना अभिनय अदा करते हैं। तो उन्हीं किरदारों में एक किरदार हमारे पास है, इस वक्त बैठे हैं, साथ में मौजूद हैं chhattisgarh के सबसे फेमस और आप सभी के फेवरेट Mann Qureshi जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल में।
बहुत बहुत धन्यवाद
अभी उन्नीस तारीख को आपकी फिल्म रिलीज़ हुई है, बी ए फाइनल ईयर, उसके बारे में थोड़ा बताइएगा कि क्या फीडबैक आ रहा है जनता के बीच।
जी।
दर्शकों
परसों उन्नीस अप्रैल को फिल्म रिलीज़ हुई है और म-, मतलब हम लोग, हम लोगों ने फिल्म बनाई थी B A first year, B A second year, दस साल सात साल पहले, और अब फाइनली हम लोगों ने एक फिल्म बनाई जिसका नाम है B A final. Public demand में थी वो फिल्म, पब्लिक बहुत दिन से इंतज़ार कर रही थी। इतनी धूप है, इतनी शादियाँ हैं, उसके बाद में भी फिल्म को इतना अच्छा रिस्पांस मिल रहा है आज। आज पता नहीं आप लोग तो नहीं थे BHILAI में, आज हम लोग आए थे BHILAI में, कमाल का रिस्पांस है। चंद्रा मौर्य में, चंद्रा मौर्य में लगी हुई है, मुक्ता सिनेमा में लगी हुई है, बहुत अच्छा रिस्पांस है। हम लोग राजनांदगांव से आ रहे हैं, लगभग सब जगह से इतना अच्छा रिस्पांस है कि हम लोग बहुत डरे हुए थे कि इतनी धूप, इतनी तेज़ धूप के बाद पब्लिक आएगी कि नहीं आएगी, लेकिन पब्लिक आ रही है और उनको उनकी फिल्म देखना है। Chhattisgarhi फिल्मों का एक, एक यही जादू है कि अगर पब्लिक को कोई फिल्म देखना है तो ठंडी हो, बारिश हो, गर्मी हो, कुछ भी हो, वो फिल्म देखती है। और हमारी जो बी ए फाइनल फिल्म है ये उन्हीं फिल्मों में से जिसको पब्लिक देखना चाहती है और देख रही है, और देख करके अब तक कि एक भी फीडबैक नेगेटिव नहीं आया है मुझे। मुझे तो नहीं आया, कभी हो सकता है कुछ कमेंट मैं भूल गया हूँ या नहीं देखा होगा, लेकिन जनरली अभी तक ये कोई फीडबैक ख़राब नहीं आया है। सब लोगों को फिल्म पसंद आ रही है और एकदम फैमिलियर फिल्म है, सामाजिक स्तर की फिल्म है, अच्छे गाने हैं, अच्छे कैरेक्टर्स है, तो ऑल इन ऑल फिल्म लोगों को बहुत अच्छी लग रही है और हम लोग बहुत खुश हैं।
फिल्म के बारे में बताइएगा ना, कब से शूटिंग स्टार्ट हुआ, कितना समय लगा और कहाँ कहाँ पर कौन कौन से जगह में फिल्म को शूट किया गया?
फिल्म एक साल करीब में बन गई फिल्म और मैक्सिमम शूट जो है वो राजनांदगांव में शूट हुआ है।
कुछ BHILAI में किए, कुछ थोड़ा और बाहर निकले थे, लेकिन मैक्सिमम फिल्म जो chhattisgarh में शूट हुई है। हम चाहते हैं कि हम अपनी फिल्म chhattisgarh में ही शूट ज़्यादा ज़्यादातर करें, क्योंकि ताकि यहाँ का जो कल्चर है, यहाँ यहाँ का जो टच है वो हमेशा फिल्म में दिखे, इसलिए हम लोग मैक्सिमम फिल्में chhattisgarh में शूट करते हैं। तो ये फिल्म chhattisgarh में ही शूट हुई है।
बी ए फर्स्ट ईयर से आपने फिल्म में इंडस्ट्री में कदम रखा था छॉलीवुड में, तो छॉलीवुड को आप कहाँ देख पा रहे हैं? आप किस मतलब अब क्या बदलाव आ चुका है जब तक आप इस इसमें इंटर किए उसके बाद तक अब तक क्या बदलाव देखे?
बहुत बदल चुका है, यूथ जुड़ गया है। अब पहले यूथ फिल्म नहीं देखता था, पहले वो फैमिली फिल्म देखती थी या फिर हस्बैंड वाइफ फिल्म देखते थे, पर अब ऐसा नहीं होता। अब बड़े बड़े कॉलेजेस में, प्राइवेट कॉलेज में पढ़ने वाले बच्चे Chhattisgarhi Film देखते हैं। ये बहुत बड़ा बदलाव है, क्योंकि यूथ जिस business से भी, जिस जिस चीज़ से भी जुड़ जाता है वो कहीं ना कहीं बहुत आगे जाता है। और अभी ऐसा हुआ है पिछले कुछ सालों में कि अब यूथ जुड़ गया है, फिल्में भी एक से एक बनने लगी, टेक्निकली हम लोग बहुत स्ट्रांग हो गए हैं। अब हम किसी भी चीज़ के लिए यहाँ से बाहर नहीं जाते, सिर्फ सेंसर को छोड़ करके हम यहाँ से बाहर जाते ही नहीं। सब कुछ हमारा डीआई वगैरह ये वो जो भी टेक्निकल चीज़ें होती है वो सारा कुछ यहाँ हो जाता है। अब हम बहुत अपग्रेड हो गए, हम अपनी फिल्म बनाते हैं, अपने तरीके से बनाते हैं, अपने लोगों के लिए बनाते हैं और सिर्फ सेंसर के लिए ही बाहर जाते हैं, उसके अलावा हम कहीं बाहर नहीं जाते। तो ये सारी ये सारी चीज़ें बदल चुकी है अब सिनेमा में।
जैसे कि बहुत कुछ ऐसे फिल्में हैं जो छॉलीवुड की जो फिल्में बन रही है उसमें एक्सपेरिमेंट किया जा रहा है। मतलब लोगों को आदत है chhattisgarh के लोगों को कि वो पारिवारिक प्रेम कॉमेडी ये सब देखे, पर अब आजकल एक्सपेरिमेंट करा जा रहा है, उसमें एक्शन डाल दिया जा रहा है, कुछ लोगों को पसंद नहीं आ रहा है वो चीज़।
यहाँ पर उस चीज़ का ट्रेंड नहीं है ना, जैसे कि कुछ कई फिल्में बनी हुई हैं जो किसी की जीवनी के ऊपर बनी हुई हैं, बायोग्राफी बनी, ऐसा नहीं कि फिल्में नहीं बनी यहाँ पर, लेकिन लोग उनके बारे में पता भी नहीं है और लोग देखते भी नहीं हैं। हम चाहते हैं कि लोग देखें, हम भी वैसी फिल्में बनाना चाहते हैं कि हम बायोग्राफी करें या कुछ नक्सलाइट के ऊपर फिल्म बनाएं, कुछ ऐसी फिल्में हम बनाना चाहते हैं। हमारे पास बहुत सारी स्टोरीज़ भी आती है, हम पढ़ते हैं, लेकिन हमको मालूम है ना कि ये सारी चीज़ें कमर्शियल है, पैसा तो लगना ही है ना, और पैसा जब वो निकलेगा ही नहीं तो फिर हम वो फिल्म कैसे करेंगे। तो पब्लिक का भी वो टेस्ट नहीं है। जिस दिन पब्लिक का वो टेस्ट हो जाएगा, डेफिनेटली हमारे यहाँ एक से एक कहानियाँ हैं और एक से एक फिल्में बनेगी। बहुत सारी फिल्में बनी हैं लेकिन पब्लिक ने उसको सराहा नहीं है।
अब अब एक जगह मैं आपको सुना था, आपने बोला था कि मुझे कोई फेमस बोलता है तो अच्छा नहीं लगता, मतलब पसंद सुपरस्टार फेमस क्यों क्यों क्या रीज़न है इसके पीछे?
नहीं, मुझे कोई सुपरस्टार बोलता है वो अच्छा नहीं लगता। हाँ, मुझे को पसंद नहीं है वो वर्ड। ऐसे ही मैं आर्टिस्ट कहलाना ज़्यादा पसंद करता हूँ। मेरे को कोई सुपरस्टार बोलता है या लिखता है तो मेरे को जनरली अंदर से ऐसा लगता है कि वो बहुत लिमिटेड टाइम का एक पद है। वो वो जो है वो बहुत लिमिटेड टाइम के लिए होता है।
अच्छा।
जब तक आपकी फिल्में अच्छी चल रही है, हिट हो रही है, ये हो रही, वो हो रही है, आप अच्छे लग रहे हो, अच्छे दिख रहे हो, तो लोग सुपरस्टार बोलते हैं। पर एक आर्टिस्ट जो होता है वो आर्टिस्ट वो आर्टिस्ट शुरू होता है और आर्टिस्ट से ख़त्म होता है। और मैं वैसे ही जीना और वैसे ही मरना चाहता हूँ।
अपकमिंग फिल्म जो आपकी आने वाली है उसके लिए क्या कहना चाहेंगे, क्या एक्सपीरियंस है?
बहुत सारी फिल्में आने वाली है। अभी इसके बाद मेरी एक फ़िल्म आएगी, छैया भुइयाँ आने वाली है।
जी।
फिर एक सुंदरानी प्रोडक्शन की फ़िल्म है हीरा किथे मया, वो आएगी। फिर एक और आएगी, बाजीगर आएगी। ऐसे करके बहुत सारी फ़िल्में हैं। सारी फ़िल्में हम लोग लास्ट ईयर बनाते हैं और फिर इस साल रिलीज़ करते हैं। अब इस साल जो हम फ़िल्में बनाएंगे वो अगले साल रिलीज़ करेंगे। तो वैसे ही अब ये तो हमारा काम ही है, जैसे आपके वीडियोस बार बार आते रहते हैं, वैसे हमारी भी फ़िल्में बार बार आती रहती है।
फाइनल ईयर जो आपकी फिल्म फिल्म लगी उसके लिए दर्शकों को क्या कहना चाहेंगे?
फाइनल ईयर सिर्फ फिल्म नहीं है, फाइनल एक इमोशन है। और BA first year second year से लोग बहुत जुड़े हुए हैं। वो आज यूट्यूब की नंबर वन और नंबर सेकंड की फ़िल्म है, मतलब chhattisgarh में उससे ज़्यादा किसी फिल्म को नहीं देखा गया है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि बीए फाइनल अभी फ़िलहाल थिएटर में लगी हुई है और चार पाँच हफ्ते कोई भी बड़ी फिल्म नहीं है थिएटर्स में, तो आप जाइए, वो आपकी कहानी है, आपके बीच की कहानी है। फिल्म की फिल्म की एक बहुत ख़ास चीज़ है कि फ़िल्म में एक सफाई कर्मचारी की कहानी बताई गई है कि वो कैसे सारी चीज़ें मेंटेन करता है और फिर भी पढ़ता है, काम भी करता है, फैमिली भी देखता है, जिससे वो प्यार करता है उसको भी संभालता है।
जी।
वो सारी चीज़ दिखाई गई तो कहीं ना कहीं एक सफ, हमारे जो सफाई कर्मचारी जो हमारे भाई बहन हैं, ये ये फिल्म उनको भी डेडिकेट है। तो मैं चाहूँगा जब वीडियो अगर आप तक पहुँचे तो आप सब भी जाइएगा, आपको देख करके बहुत अच्छा लगेगा।
सना ब्लड बैंक जो है वो बहुत अच्छा काम कर रहा है रक्तदान के लिए, इनके लिए क्या कहना चाहेंगे?
जी, इसलिए तो आया हूँ मैं कि ये अच्छी चीज़ है, वरना जनरली हम लोग को बहुत जगह बुलाते हैं, लेकिन हम लोग इतना थक गए हैं। हम लोग सुबह से निकले, मैं, राज भाई, जयंती, हम लोग सुबह से निकले हुए हैं और सुबह से सच बोलूँ तो हम लोग सिर्फ जो स्नैक्स खा खा के चले, हमारे पास खाना खाने का टाइम ही नहीं है।
जी।
ऐसा नहीं कि हम खाना नहीं खाना चाहते हैं, हमारे पास टाइम नहीं है हमारे पास। हम लोग BHILAI आए, BHILAI से राजनांदगांव के दोनों टॉकीज गए, फिर इतनी पब्लिक से इतने वीडियोस, फोटोज़, फिर ये बाइट, हम लोग बहुत परेशान हो जाते हैं। लेकिन जब क्या कोई अच्छी चीज़ की बात आती है तो कहीं ना कहीं एनर्जी वापस आ जाती है। और डेफिनेटली BHILAI में जो आ, सन्ना ब्लड बैंक अच्छा काम कर रहा है, अब उन्होंने इनवाइट किया तो हम लोग एक बार में आ गए।
बस ये आखिरी प्रश्न लूँगा आपकी फिल्म से ही। साउथ इंडियन गर्ल का इसमें एक कैरेक्टर लिया गया, मतलब एकदम अलग ही सीजी मूवी में हाल फिलहाल में ऐसा तो कुछ दिख नहीं रहा आसपास किसी फिल्म में, तो ये आइडिया कहाँ से क्यों क्यों लिया गया इसको?
हाँ, chhattisgarh में तो ये आइडिया कहाँ से डायरेक्टर ही बताएंगे, लेकिन अब अच्छा आइडिया है और लोगों को अच्छा लग रहा है, क्योंकि क्या है, जब अपनी लैंग्वेज की बात या अपनी संस्कृति की बात आती है तो कहीं ना कहीं लोग बहुत पॉजिटिव हो जाते हैं।
जी। जी।
और इस फिल्म में जब भी हम लोगों से पूछते हैं सबसे अच्छा क्या लगा, तो उन लोगों को वही चंक सबसे ज़्यादा अच्छा लगता है कि हमारे हमारे यहाँ का लड़का या लड़की को छत्तीसगढ़ी बोलना सिखा रहा है या यहाँ का ट्रेडिशन सिखा रहा है, तो ये उन लोगों को बहुत अच्छा लग रहा है। ये डायरेक्टर की सोच थी। एक्चुअल में ये स्टोरी बहुत, मैं और प्रणव भैया से तीन चार साल पहले से हम लोग आपस में डिस्कस करते हुए आ रहे थे और फाइनली जब ये कहानी पूरी बनी तब जा कर के इस पर काम चालू हुआ।
इस फिल्म में से कोई डायलॉग हो जाए या फिर कोई आप सॉन्ग गुनगुना दे तो।
अरे हाँ भाई, सॉन्ग और डायलॉग तो पता नहीं <laughs> क्या डायलॉग्स है। अ, गाना सबसे ज़्यादा लोगों को पसंद आ रहा है, मन के मैना पसंद आ रहा है, अ, लेकिन मेरे को एक गाना पसंद है उसमें, हम्म, दुनिया मकाम कोनो नहीं है संगी, छोटे बड़े जी, छोटे बड़े जी, पुरखा सियान मोला देहे ज्ञान, हवो धरे जी, हवो धरे जी। ये गाना है और पूरा याद नहीं है मेरे को। इसका मतलब है कि कोई भी काम छोटा बड़ा नहीं होता और मेरे जो बुज़ुर्गों ने मेरे को जो ये ज्ञान दिया है, मैं इसको हमेशा पकड़ के रखा हूँ।
जी
और यही यही एक नॉलेज वाली चीज़ है कि कोई भी काम जो होता है छोटा बड़ा नहीं होता। हर कोई सोचता है कि यार उसका काम अच्छा है, वो ज़्यादा पैसे कमा रहा है या वो ज़्यादा पॉपुलर है, ज़्यादा फेमस है, पर ऐसा नहीं है। आप जिस काम में उस काम को ईमानदारी से करो, उसमें खुश रहो, तो डेफिनेटली वो काम में आपको सक्सेस मिलेगा। वो ये फिल्म का एक पार्ट, ये भी, ये ये जो मैं आपको इतना प्लॉट बताया, ये भी एक फिल्म का प्लॉट है।
जी जी, आप उसमें एक मतलब कचरा ले जा रही में आप साफ सफाई कर्मचारी का रोल अदा कर रहे हैं और इसमें आपने बताया कि हाँ जी जी।
सफाई, हाँ हाँ, लेकिन वो अपने काम से बहुत प्यार करता है। वो उस कैरेक्टर, वो जो कैरेक्टर है, वो अपने काम से बहुत प्यार करता है।
जी।
तो ये जनरल लाइफ में भी ऐसा लोगों को ऐसा करना चाहिए।
बहुत बहुत शुक्रिया, आपने बहुत कीमती वक्त निकाल के दिया है। तो ये अ, तमाम फिल्म को लेके बातचीत थी और जा- जिस कार्यक्रम में ये आए हुए थे अ, उन्होंने बताया कि बहुत अच्छा काम कर रहा है सरना ब्लड बैंक। तो तमाम इससे जुड़े हुए और भी जो अपडेट रहेंगे इस मूवी को लेकर हम लगातार दिखाते रहेंगे, देखते रहिए KPNews. शुक्रिया।